इस सेलेक्शन होता है एंटीपीसी का जो पॉपुलर केटेगरी है नॉन टेक्निकल पॉपुलर केटेगरी उसको बोलते हैं उसमें 1.6.6 क्रोड अप्लिकेशन आई हैं और यह जो NTPC का जब भी हम रिप्रूप्मेंट करते हैं पीछले तीन सालों में जो भी हमने रिप्रूप्मेंट किया है इसमें समय लगता है समय इसलिए लगता है कि 1.60.000.000 अप्लिकेशन को पूरा स्क्रूटिनी की जाती है उनकी eligibility देखते हैं उनके सब कुछ चीजें मिलान करके और उसके बाद से आपको पता होगा कि यह कंप्यूटर से सारे एक्जाम होते हैं इसके exam centers में होते हैं यह exam महीनों चलते हैं candidates आपने देखा होगा कि जब यह NTPC का exam होता है और जिस सरह से candidates travel करते हैं ट्रेनों में वो भी एक बहुत बड़ा challenge होता है कि कैसे वो travel करके जाते हैं 1.60.000.000 लोगों को चाहे हम कितना भी उनके exam center उनके घर के पास रखने की कोशिश करें उनको travel करना पड़ता है तो यह हमने पूरी तयारी कर ली थी lockdown से पहले scrutiny अगरा सारी complete कर ली थी we were in the process of selecting those centers जहां पे कि इनका exam हो exam center हम select करने वाले थे और इसके बीच में यह जो वैस्विक महामारी आ गई बिड़ा बताय आ गई और वैस्विक महामारी में जिस तरह से समझ से आ गई इस समय हम फिर से कोशिश कर रहे हैं कि कैसे जल्दी से जल्दी इसको करें लेकिन आप मुझसे सहमेत होंगे कि एक करोड़ साथ लाख लोगों का exam हम शुरू करने सा तो यह COVID की situation है इसको assess करना पड़ेगा और उसको assess करने के बाद ही हम यह exam कर पाएंगे लेकिन आपनों के माध्यम से मैं फिर से सारे candidates को यह भरोसा दिलाता हूं कि इस समय ही जो वैस्टिक महामारी है जिसमें कि सब लोग लड़ाई लड़ रहे हैं हम सब को मिलके इस वैस् सब्सक्राइब को जैसे ही फोड़ा सा यह संभव होगा हमको की exam centers मिल जाएंगे और वो गातो हम एक सब्सक्राइब एक मिनट लेक मीं कम्टीट अंदेन आल टेक शप्लेमेंट कि एक मिनटेक मिनटेक अधेज जैए हम एक्जाम कराएंगे थैंक यू बताएं नेक्स्पेस l United Yes sir. Sir, he is asking that there are some media queries regarding the recruitment process going on. Regarding Recruitment process going on in Indian Railway sir. Okay In 2018 we started the process so there are some concern that some people have not received the call letter sorry the appointment letters and offer letters. सबको बताना चाहता हूं कि सबको पॉल लेटर मिलेगा और मैं आपको फोड़ा सा इसका डिटेल डिटेल देजेता हूं दो तरह के रिप्रूट्मेंट चल रहे थे एक असिस्टेंट लोको पाइलेट और टेक्नीशियन का और असिस्टेंट लोको पाइलेट और टेक्नीशियन में करीब 48 लाख कैंड़ेट्स थे 48 लाख कैंड़ेट्स का हमने एक्जाम लिया बहुत ही ट्रांस्पेरेंट तरीके से लिया बहुत सक्सेस्फुली उसको कम्प्रीट किया और उसमें हमने एक्पॉइंट्मेंट लेटर्स काफी इसू कर दिया है उसमें आपके माधियम से सब को ऐसी और करना चाहता हूं कि यह यह जो एलपी के जो एक्पॉइंट्मेंट लेटर्स हैं वो सबको इसू कर दिये जाएंगे इसमें खाली समस्या जो आई है जो इसमें इसमें मैं आपको एक चीज और बताता हूं इसमें जो विकेंसी सर्कुलेट करी थी हमने 64,371 हमने विकेंसी सर्कुलेट की थी और यह जब विकेंसी हम सर्कुलेट करते हैं और जब इतने जाजे कैंडिट आते हैं 47.4 लाक्स कैंडिट थे तो यह जो हमारा रिक्रूट्मेंट का प्रॉसेस है इसमें समय लगता है लोगों को एक्जाम देना पड़ता है तो इसलि विकेंसी वर्काउट करके एंटिसिपेटेड विकेंसी कितनी रेटार्मेंट्स हैं यह सारा हम कल्कुलेट करते हैं और वह एंटिसिपेटेड विकेंसी कल्कुलेट करके हम यह रिक्रूट्मेंट करते हैं यह जो हमने रिक्रूट्मेंट किया इसमें देसंबर 20 आज हम 56,378 और आपके माधियम से ये सबको बताना चाहता हूँ कि जो वेकेंसी सर्कुलेट हुई थी 64,371 उतनी वेकेंसी फिलप होगी वो एक उसका तैप प्रसीजर है और उस हिसाब से वो पैनल इसु होता है और उस हिसाब से एपाइंवेंट लेटर इसु होते हैं अब ये कोव में भी असिस्टेंट लोको पाइलेट और टेकनीशियन हैं ये हाइली टेकनिकल जॉग है ये जैसे ही जॉइन करते हैं अगर उन्हों ने आज हमको जॉइनिंग रिपोर्ट दी तो उनको हम नेक्स डे ट्रेनिंग पर भेज़ देते हैं जब तक उनको हम लोकों की ट्रेनि ना दें और या टेकनीशियन को टेकनिकल ट्रेनिंग ना दें वो रेलवे में कोई काम नहीं कर सकते हैं तो हम उनको जॉइन कराके और उनसे हम कोई काम नहीं करा सकते हैं प्रिस्क्राइब ट्रेनिंग है और वो ट्रेनिंग क्लियर करें तो ये जो तीन स्टेज में बताता प्रेणिंग करेंगे यह जो लॉक्डाउन हुआ और यह जो कोविट-19 की सिच्वेशन आई इसमें सबको समस्या हुई प्रेणिंग हमको रोकना पड़ा है और इससे यह जो सारा प्रोसेस है थोड़ा सा यह डिले हो गया लेकिन आपनों के माध्यम से मैं सबको भरोसा दिलाता हूं कि हम लोग पूरी कोशिस कर रहे हैं कोविट सिच्वेशन को ध्यान में रखते हुए कैसे हम ट्रेणिंग को फि विद्ट में ट्रेणिंग देनी पड़ती है उनको सुर्टिन आवर्स गंटे आसे होते हैं जो लोको की ड्राइविंग के देनी होती है सब होती है ओने कैने देट्स को भरोसा दिलाता हूं कि भारती रेल उस पे सिंसेरली काम कर रही है और यह हम देखेंगे कि जितनी जल् जो एबरटाइज कि थी लेविल तक इस पे अपोइंट्मनेटर इसुट करे जाएंगी यह मैं भहु हुसा दिलावाँ चाहता हूं, आपकी मार्दे पे सारे कैने जोह है। डूसरी प्रइब क्षच्चिन the question was about the question was about the revenue from Strammik special express trains the Strammik special trains to railways and the average fare that railways got from these trains average fare per passenger see the average fare we got around 600 rupees and we have carried more than 60 lakh passengers so you can just find out what is the revenue but only thing I would like to mention that these fare was fixed only as for the normal rate of the mail express train this special train compared to the fare and as I said that the Strammik special train has been paid we have been paid and we have fixed the fare which is the normal fare which is the collection which is about 600 rupees average per passenger साथ लाग से जादे पैसेंजर ट्रेवल कर चुके हैं वो जो खर्चा हमारा इस पेसल ट्रेन का रहा है उसका खाली 80 खाली 15 परसंट की रिकावरी हो पा रही है 85 परसंट जो इसका खर्चा है वो भारती सरकार खुद भाहन कर रही है एट्थ वेरी मुझध धन्यवाद झाली इन ज्यू है नहीं कर बेंगे को रही है वहाफ यहां है झाली एट्पर नायू ओरहली नहीं है और रही है था जाएप्सिए